स्वागत है आप सभी का आज के मौसम समाथ 4 में तो चलिए जानते हैं कैसा रहेगा देश भर के मौसम का हाल वीडियो शुरू करने से पहले कमेंट सेक्षन में अपनी जिली का नाम जरूर बताएं जिससे कि हम आपको डेली अपडेट करा सकें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर पास आई बेल आइकन को दबाना ना होगा जमक होने की बहुत संभावना है तो वहीं पूर्वियुक्तर प्रदेश में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है वहीं आज भी मौसम सुहाना बना रहे लेगा बारिश का पूर्वानुमान होने की चलते जाद तर जिलों में छुटकुट बारिश हो सकती है ब अगले पाल दिनों तक ताफमान में कोई खास बदलाब देखने कुट नहीं मिलेगा पशिमी यूपी में एक से दो जगाहों पर हल्की बारिश और पूर्वी यूपी की एक या दो जगाहों पर भारी बारिश की चेता और निजारी दिए आश्रावस्ती बहराइश लखी पूर्खीरी और आसपास के लांकों में भारी बारिश हो सकती है दिवरिया गोरत पूर संतकभी नगर बस्ती और कुशी नगर में गरत चमक के साथ आकाशी और बिजली गेनी की भी संभाब नहीं इसके लावा महराज गंग सिधाट नगर गोंडा बलरांपूर शावस्ती बहराईच और लखीम पूर्खीरी जिले में भी में गर्जन के साथ बिजली केड़ सकती है सीतापूर शहारनपूर शामनी मुझाफर नगर बिजनौर मुरादबाद रामपूर बरेनी और पीली भीत में में गर्जन बारिश और बिजली केड़नी की संभाव नहीं सोला से 17 अगस्त तक जारी रहेगा बारिश का सिलसला यूपी मौसा विभाग के मताविक आज पश्यमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश में बारिश होनी की संभाव नहीं पूर्वी हिस्से में कहीं कहीं तेज बारिश और बिजली केड़नी की वीचे ताबनी जारी की गई है 15 से 16 अगस्त तक प्रदेश में तमाम जगाहों पर जमाजम बारिश तो कुछ जगाहों पर छोटपुर बारिश भी दर्च की जा सकती है इंजिलों में 12 बढ़ा इंजिलों में यैलो अलर्ट यूपी मौसन विभाग की मानी दुकानपुर लखना उबारांसी आग्रा गोर बारिशन होने के चलते तापमान बढ़ रहा है उत्तप्रदेश के पूर्वोत्तर इलाफों में आएमटी ने यहलो अलर्ट जारी इन इलाफों में गरचमुक की साथ बर्शा होनी के आसार है बहराइच गोंडा सिधाटनगर गोंडा बलरामपूर और शावस्ती में हलके स मद्यम बारिश होने के आसार है 16 और 17 अगस्त को पशिमी यूपी में एक से दो स्थानों पर और पूर्वी यूपी में कुछ स्थानों पर बारिश हो सकती है इसके बाद मौसम में बदलाब देखने को मिलेगा यह जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक्स पर वाचिंग